हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में हम Indian Coast Guard Navik GD के लिए Physics के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। यह Physics का क्वेश्चन आपके Stage-1 के Section-II में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Section-II में जो आपके Physics और मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें यह Physics का सेक्शन है। आने वाली वीडियो में हम आपको मैथ्स के भी सेक्शन को बताएंगे। मैथ्स के जितने भी चैप्टर्स आपके इलेवन ट्वेल्थ के रिगार्डिंग आते हैं उन सभी को कवर करेंगे। उसी प्रकार Physics के जो भी चैप्टर्स आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं इलेवन ट्वेल्थ से रिगार्डिंग, इलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस से, वो सभी चैप्टर्स के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को यहाँ पे हम करने वाले हैं। आपके यह एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में आपका पहला चैप्टर होगा Unit and Dimensions का। यह Unit and Dimensions का लेक्चर 1 है और आगे भी आपको Unit and Dimensions 2-3 लेक्चर में ख-, ख़त्म किए जाएंगे और फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर की ओर, नेक्स्ट चैप्टर की ओर हम बढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस provide करवाए जाएंगे ताकि हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चे इसे देखकर समझ सके। बच्चे आप इस वीडियो को देखने के बाद हमें ज़रूर कमेंट करें और बताएं कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है, आपको क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं, क्वेश्चंस के लेवल ठीक हैं कि नहीं, और लेवल बढ़ाना चाहिए या लेवल घटाना चाहिए। सभी प्रकार के आप बातों को हमें ज़रूर कहें। आपके कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए जल्दी जल्दी और भी कंटेंट ला पाते हैं। इस वीडियो से आपको वीडियो को देखना है, वीडियो को लाइक करना है, वीडियो अच्छा लगे तो, और चैनल को Subscribe करना है ताकि आपके जितने ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट और लाइक Subscribe मिलेंगे हमें, उतने जल्दी ज़्यादा आपके सिलेबस को हम ख़त्म कर पाएंगे। तो आप हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी कुछ कर सकें। तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। ये आपको बता दें कि Stage-1 के Section-II का Physics का क्वेश्चन है। यहाँ पे हम Unit and Dimensions को पढ़ने वाले हैं। ये पार्ट फर्स्ट है। तो चलिए वीडियो की ओर। पहला क्वेश्चन है हमारा, the dimensions of kinetic energy is, गतिज ऊर्जा का आयाम है। आपको बताने हैं काइनेटिक एनर्जी के डायमेंशंस को। तो देखिए जो चीज़ आपको बताने हैं वो तो क्वेश्चन से बताएंगे ही हम, कुछ एक्स्ट्रा भी बता देंगे ताकि आपको अगर उससे भी क्वेश्चंस आए तो आप बना सकें। जैसे काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है half of M V square, ठीक है, इस बात को आप याद रख लीजिए। दूसरी पॉइंट की बात करें, अगर आपको काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशंस पूछा जाए, काइनेटिक एनर्जी का क्या पूछा जाए, डायमेंशंस पूछा जाए, तो आपको क्या करना है, काइनेटिक एनर्जी तो है ही, साथ ही साथ आपके पोटेंशियल एनर्जी, आपका किसी भी टाइप्स ऑफ एनर्जी, कोई भी एनर्जी का प्रकार हो, उसके डायमेंशंस क्या होंगे, डायमेंशंस क्या होंगे, सेम होंगे। आपके किसी भी प्रकार की एनर्जी हो उसके डायमेंशंस क्या होंगे, सेम होंगे। और एनर्जी का यूनिट क्या होता है बच्चे, जूल होता है। क्या होता है, जूल होता है। तो चलिए हम इसके डायमेंशंस की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, और इसके डायमेंशंस को लिखने के लिए हम क्या लिखने वाले हैं, सबसे पहले इसके फॉर्मूला को देखेंगे। फॉर्मूला में क्या क्या आते हैं, एम और वी आते हैं। तो मास का स्क्वायर, we का होता है, क्या होता है बच्चे, वी का डायमेंशंस होता है एल टी माइनस वन, ठीक है, मीटर पर सेकेंड होता है तो मीटर का एल होता है और सेकेंड का टाइम होता है तो एल टी माइनस वन और इसका स्क्वायर यानी एल का स्क्वायर और टी का माइनस टू, ठीक है, एल का स्क्वायर टी का आपका माइनस टू हो जाएगा। तो आपको देखना है क्या होगा आपका M square L square T minus two, M square L square T minus two, कौन सा ऑप्शन है आपका बच्चे? ऑप्शन नंबर सी क्या है आपका राइट आंसर है। तो इस तरीके से आपको बनाने हैं। किसी के भी डायमेंशंस पूछा जाए तो आपको उसके यूनिट देख लीजिए। जैसे आपके फार्मूला याद होना चाहिए, जैसे एम we square formula है तो मास का होता है के जी, मास का क्या होता है के जी, और वेलोसिटी का होता है मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो K G metre square per second square, तो के जी का एम होता है, क्या होता है के जी का एम होता है, स्क्वायर नहीं होगा सॉरी, मास पे गलती लिखाया है। तो के जी का क्या होता है, के जी का एम होता है, एम यहाँ पे लिखा गया है, और आपका क्या है, और आपका एल का मीटर स्क्वायर का एल स्क्वायर और सेकेंड का स्क्वायर का टी पे पावर माइनस टू। क्यों टी पे पावर माइनस टू? क्योंकि ये पर सेकेंड स्क्वायर लिखा गया हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following pairs has the same dimensions, निम्नलिखित में से किस जोड़े में समान आयाम है? देखिए आप, आपको अगर वीडियो फास्ट लग रहा हो तो आप इसे स्लो करके देख लीजिए। हम आपको फास्ट इसके लिए बता रहे हैं ताकि आपके इससे ब्रेन भी तेज हो, आपका दिमाग भी बढ़े तेज़ी से और आपको समय भी यहाँ पे बचे। तो इस क्वेश्चन में आपको पूछा जा रहा है किन दोनों क्वांटिटीज़ का या फिर कह सकते हैं किन दोनों पेयर का आपके सेम डायमेंशंस है यहाँ पे। तो सोचिए, पढ़िए क्वेश्चंस को। जिन जिन का ऑप्शन बी है इम्पल्स एंड मोमेंटम, उनका क्या है सही आंसर है। क्यों? क्योंकि इम्पल्स और मोमेंटम का क्या होता है, एक ही आपके फार्मूला भी होते, फार्मूला कह सकते हैं आप, एक ही उनके यूनिट होते हैं तो एक ही डायमेंशंस भी होंगे। जैसे देखिए यहाँ पे हम लिखते हैं इम्पल्स का फार्मूला, सॉरी मार्कर नहीं काम कर रहा है, तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं impulse, I M P U L S E, impulse. और ये क्या होता है, इसके फार्मूला किसके बराबर होते हैं, मोमेंटम के। क्या होते हैं मोमेंटम, मोमेंटम का वैल्यू होता है मास इंटू वेलोसिटी, और इम्पल्स का वैल्यू होता है चेंज इन मोमेंटम। क्या होता है चेंज इन मोमेंटम, यानी डेल्टा पी, डेल्टा पी यानी M V two minus V one, ठीक है, M V two minus V one. तो ये भी क्या हो गया एक्चुअल में चेंज इन मोमेंटम कह रहा है, लेकिन है तो क्या आपस में मोमेंटम ही है, है तो क्या मोमेंटम ही है। तो मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम इंटू we, तो मास का क्या होता है के जी और वी का होता है मीटर पर सेकेंड। तो इसका डायमेंशंस क्या हो जाएगा, डायमेंशंस क्या हो जाएगा, के जी का एम और मीटर का एल और सेकेंड का पर सेकेंड का टी पे पावर माइनस वन, यानी एम एल टी पे पावर माइनस वन इसका क्या हो जाएगा, डायमेंशन हो जाएगा। ठीक है, आप इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Sorry, find a force F is given by F equal to A T plus B T square, where T क्या है आपको समय दिया जा रहा है, तो आपको बताने हैं ए और बी के डायमेंशंस। देखिए आपके एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हुए हैं, ठीक है, तो आपके लिए ये एक तरह से प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस भी हो सकता है, क्योंकि आपके यहाँ पे एग्जामिनेशन में कुछ ए के जगह पे कुछ कांस्टेंट थ्री, बी के जगह पे फोर, इस टाइप से कुछ क्वेश्चंस दे देता है और आपसे क्वेश्चंस इस टाइप से पूछ लेता है। तो कंसेप्ट वही है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि F equal to A T plus B T square आपको एक इक्वेशन दिया जा रहा है और यहाँ से आपको ए और बी का डायमेंशंस निकालने हैं, ठीक है। हिंदी में भी यही लिखा गया है, एक बल एफ को F equal to A T plus B T square where द्वारा किया जाता है, जहाँ टी समय है और ए बी का आयाम क्या होगा। तो चलिए हम निकालते हैं। इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस आए आपको तो आप सबको एक साथ लिखिए, F equal to A T plus B T square, क्या लिखना है, F equal to A T plus B T square. और आपको बता दें कि हर एक जो आपके क्वांटिटी होंगे, यानी हर एक जो टर्म होगा उसका यूनिट क्या होगा, आपस में सेम होगा। यानी एफ का यूनिट होगा वो इक्वल होगा ए टी के यूनिट से और वो इक्वल होगा आपके किसके, बी टी स्क्वायर के यूनिट से। तो आपको क्या करना है, किसी दो को लेके सॉल्व करना है और आपको वैल्यू को फाइंड करना है। इसको सॉल्व करेंगे, आप इसको लेके भी सॉल्व कर सकते हैं या फिर इसको लेके भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, पहले दोनों को लेकर सॉल्व करेंगे। तो फोर्स का यूनिट क्या होता है, सबसे पहले फोर्स का यूनिट जाने तो फोर्स का यूनिट यूनिट होता है KG metre per second square. Force का वैल्यू होता है मास इंटू एक्सेलेरेशन, मास का होता है केजी, एक्सेलेरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो KG metre per second square equal to A, A का यूनिट आपको निकालना ही है तो ए को हम ए ही रहने देते हैं, और टी का यूनिट टाइम होता है यानी सेकेंड होता है, ठीक है, सेकेंड होता है। तो ये सेकेंड आपको इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए का यूनिट क्या आ जाएगा, KG metre upon second square था इंटू सेकेंड क्या हो जाएगा, पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। तो केजी का मास और मीटर का एल, सेकेंड का टी माइनस वन क्या हो जाएगा, मास एल और आपका टी माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए एक सेकेंड, थोड़ा सा गलती हो गया है, क्या गलती हो गया है देख लीजिए आप, यहाँ पे कैलकुलेशन में थोड़ा सा गलती हो गया। कैलकुलेशन में देखिए ए का अगर आप इधर लिखते हैं ऐसे तो, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सेकेंड से क्या होगा, डिवाइड होगा, हमने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया है, तो ये वैल्यू हो जाएगा आपका केजी मीटर पर सेकेंड का क्यूब हो जाएगा, ठीक है। तो केजी का मास, केजी का क्या होता है, एम होता है, एल मीटर का एल होता है और सेकेंड का क्यूब का टी पे पावर माइनस थ्री हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, टी पे पावर माइनस थ्री हो जाता है। तो आपका ए का यूनिट क्या हो गया, देखिए एम एल टी पे power minus three, M L T पे पावर माइनस थ्री, यानी ऑप्शन नंबर बी और डी दोनों में दिया गया हुआ है। तो चलिए अब हम क्या करने वाले हैं, अब इस वाले के लिए, बी वाले के लिए चेक कर लेते हैं, देखते हैं कौन सा आंसर हमारा आ रहा है इससे। तो क्या करेंगे अब हम इसे थोड़ा इरेज कर देंगे और यहाँ पे इसे हम बना लेंगे। फिर आप इस दोनों को लीजिए, फोर्स का क्या होता है, यहाँ पे फिर से लिखेंगे KG metre per second square equal to B into, आप इस दोनों से भी लेके बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमने ये दो लिया है, आप बना के देखिएगा उससे भी आंसर वही आएगा। बी और ये क्या है, टी का यानी सेकेंड का स्क्वायर, तो बी का यूनिट क्या हो जाएगा, केजी मीटर अपॉन सेकेंड पे पावर फोर, और केजी का क्या होता है, एम होता है, और मीटर का क्या होता है, एल होता है, सेकेंड का क्या होता है, टी पे पावर पर सेकेंड है तो माइनस फोर होगा, यानी एम एल टी पे power minus four. Option number कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी क्या है, राइट आंसर है। तो इस प्रकार से क्या करना है आपको, इसके सॉल्यूशंस को निकालने हैं। पता चल गया इस टाइप के क्वेश्चन आए तो कैसे निकालेंगे, पता चल गया आपको कैसे निकालना है। सभी यूनिट को, सभी क्वांटिटी को क्या करना है, बराबर बराबर कर देना है और वहाँ से किसी दो को लेके सॉल्व करते जाना है। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। कोई प्रॉब्लम होगा तो आप जरूर बताइएगा, हम आपके हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशंस देंगे। आपको दिया गया है एटमॉस्फेरिक प्रेशर 106 डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो आपको बताना है what is the value in SI unit. आपको ये C G S, C G S unit में दिया गया है वैल्यू 106 डाइन पर डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये डाइन आपका फोर्स का यूनिट है, वो डाइन करने वाला यूनिट नहीं है, ये डाइन वाला डाइन नहीं है, ये आपका फोर्स का यूनिट है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले क्या करना है आपको एसआई यूनिट में, तो डाइन को एसआई यूनिट बदलने के लिए क्या करेंगे हम, इसको डाइन की जगह पे क्या करेंगे, न्यूटन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, न्यूटन लिखेंगे, ठीक है। तो डाइन की जगह पे न्यूटन लिखने के लिए हम ऐसा कब कर सकते हैं, आपको बता दें कि वन न्यूटन इक्वल टू होता है ten to power seven dyne, तो वन डाइन इक्वल टू क्या होगा, one upon ten to power seven newton, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, one zero six into one upon ten to the power seven newton, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, पर सेंटीमीटर स्क्वायर है तो पर सेंटीमीटर स्क्वायर को हम मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे, तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए वन सेंटीमीटर इक्वल टू कितना होता है, ten to power minus two metre, ठीक है। <clears throat> Sorry, ten to power minus two metre. ये क्या है, स्क्वायर है, तो ऊपर क्या हो जाएगा, ten to the power four चला जाएगा, क्योंकि ये डिवाइड में है तो ये ऊपर चला जाएगा। ये फोर से आपका क्या हो जाएगा, कितना टाइम्स आपका कटेगा बताइए बच्चों, ये फोर से आपका कितना टाइम्स कटेगा, एक सेकेंड, सॉरी कुछ गलती हो रहा है, देखिए यहाँ पे क्या गलती हो रहा है, one newton, one newton equal to क्या होता है, ten to the power seven, ten to power, sorry गलती हो गया यहाँ पे, एक्चुअल में कभी कभी गलती हो जाता है। One newton equal to ten to power five dyne, ठीक है, क्या होता है, टेन टू पावर फाइव आपका डाइन होता है, ठीक है। वन न्यूटन इक्वल टू कितना होता है, ten to power five dyne. जैसे देखिए कैसे निकालेंगे one newton ten to power five dyne होता है, तो इसको यहाँ पे आप देख सकते हैं, वन न्यूटन इक्वल टू होता है कितना होता है, one newton, one newton equal to होता है, जैसे आप वन डाइन इक्वल टू होता है कैसे, के जी होता है, ये होता है ग्राम, मार्कर काम नहीं कर रहा है sorry, gram centimetre per second square, gram centimetre per second square. हाँ तो चलिए बच्चे क्या समझ रहे थे, यहाँ पे गलती हमसे नहीं हुआ था, एक्चुअल में गलती क्या क्वेश्चंस में ही गलती दिया गया है। देखिए यहाँ पे होना चाहिए था 106 नहीं, यहाँ पे होना चाहिए था बच्चे ten to the power six, क्या होना चाहिए, टेन टू द पावर सिक्स, हमने इसको 106 लिख दिया था, ठीक है, तो ये गलती थी, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं हम इरेज कर देते हैं, इसे हम इरेज करते हैं और फिर से इसे ट्राई करते हैं। जैसे देखिए आपको बता दें कि वन डाइन इक्वल टू होता है कितना, वन न्यूटन इक्वल टू होता है क्या होता है, ten to the power minus seven डाइन, ठीक है, ten to power minus seven dyne. One newton equal to होता है क्या है, ten to the power seven dyne. जैसे देखिए ये कैसे आता है पहले आपको ये समझा दे, अगर मान लीजिए आपको याद नहीं होगा तो वन डाइन इक्वल टू होता है one gram centimetre per second square. तो वन ग्राम को हम अगर केजी में बदलेंगे तो टेन टू द पावर क्या हो जाएगा, ten to the power minus क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ten to the power minus gram को अगर हम केजी में बदलते हैं तो मिली सेंटी डेसी ग्राम होता है, तो टेन टू द पावर क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, ten to the power minus three हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे ten to power minus three और इंटू सेंटीमीटर को क्या करेंगे, मीटर में बदलेंगे तो ten to power minus two upon second square, ठीक है। ये क्या हो गया आपका न्यूटन हो गया। तो यहाँ से हमें पता चला कि वन न्यूटन इक्वल टू क्या हो गया, ten to the power seven dyne. क्या होता है, वन न्यूटन इक्वल टू क्या हो जाता है बच्चे, ten to the power, ten to power three two five, यानी सॉरी थ्री टू, एक second, one dyne equal to ten to the power minus five newton, ठीक है। तो यहाँ से न्यूटन कैसे निकलेगा, वन न्यूटन इक्वल टू क्या हो जाएगा, ten to the power five dyne. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम डाइन की जगह पे क्या डालेंगे, डाइन की जगह पे क्या डाल देंगे, वन, वन न्यूटन जब ten to the power five dyne होता है तो वन डाइन इक्वल टू क्या होगा, one upon ten to the power five newton into क्या हो जाएगा, सेकेंड का सेंटीमीटर का स्क्वायर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ten to the power four हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक से ये कट जाएगा, टेन बच जाएगा यहाँ पे, तो ten to the power six है अपॉन टेन है, ये कितना हो जाएगा, ten to the power five newton per metre square हो जाएगा, ठीक है, एसआई यूनिट में बदल जाएगा। तो क्या आंसर हो जाएगा, option number, sorry option number A, यानी ये वन हंड्रेड फाइव नहीं है एक्चुअल में, ये वन हंड्रेड फाइव नहीं है, ये क्या है आपका ten to the power five है, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, सही हो जाएगा। तो गलती हो गया था बच्चे यहाँ पे, एक्चुअल में क्वेश्चंस रट के तो आते नहीं है, यहाँ पे बनाते हैं आपके सामने तो क्या होता है कभी कभी क्वेश्चंस गलती पर निकल जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Physical quantities are, physical quantity किसे कहते हैं, आपको डेफिनेशन यहाँ पे एक्चुअल में डेफिनेशन से ही क्वेश्चन दे दिया गया है। भौतिक मात्राएं हैं, क्या क्या भौतिक मात्राएं इसमें से है, तो क्या है इसका ऑप्शन नंबर बी क्या है सही आंसर है। फिजिकल क्वांटिटी क्या क्या होते हैं, physical quantity, quantity such as length यानी लंबाई, मास, लेंथ यानी लंबाई, लंबाई भी फिजिकल क्वांटिटी है, मास भी है, टाइम भी है, लेंथ है, मास है, टाइम है, इलेक्ट्रिक करंट है, और क्या है आपका थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर यानी टेम्परेचर है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यानी मोल है, और आपका ल्यूमिनस इंटेंसिटी का क्या होता है कैंडिला, यानी इसको ल्यूमिनस, ल्यूमिनस इंटेंसिटी आप कह सकते हैं। तो ये सभी क्या है आपके फिजिकल क्वांटिटीज़ होते हैं, ठीक है। चलिए ये आपके कुछ सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन फिजिकल क्वांटिटीज़ आपके आपको Physics में पढ़ने होते हैं। ये क्या होते हैं, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज़ होते हैं। तो ये कुछ पांच क्वेश्चंस थे। अगर आपको video Acha लगा होगा, वीडियो से कुछ भी नॉलेज गेन हुआ होगा, यहाँ से कुछ भी सीखने के लिए मिला होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर Subscribe कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप चैनल को Subscribe करें। जितना ज़्यादा हमें सपोर्ट करेंगे उतना ज़्यादा हम आपके लिए और जल्दी जल्दी कंटेंट ला पाएंगे। तो चलिए बच्चे वीडियो को यहीं तक रखते हैं। Thanks for Watching my video. तब तक के लिए बाय बाय।